हेलो गाइस, ये new design blouse की कटिंग करना हम सीखेंगे बहुत ही आसान तरीके से। जो कट देख रहे हो ये कटोरी टाइप का कट है, सेंटर में एक कट है, बस्ट के ऊपर सेंटर में। तो उसको किस तरह से हम कटिंग करेंगे और किस तरह से बिल्कुल सेम टू सेम बिठाएंगे, इसको हम बड़ी आसानी से सीखेंगे बहुत ही ईजी तरीके से। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले एक पेपर ले लेंगे, सीधा मार्किंग करेंगे। ये मार्किंग हमारे शोल्डर का है, यहीं से हम लेंथ लेंगे। तो लेंथ देखिए 14 पे है, 14 इंच है, लेकिन मैं बढ़ा के लगा रहा हूँ क्योंकि ये 14 पे थोड़ा बेल्ट जो है शॉर्ट पड़ेगा, तो उस हिसाब से मैंने थोड़ा बढ़ा लिया आधा इंच के करीब। अब डाट पॉइंट नाइन हाफ पे मैं लगा रहा हूँ। तो जो भाई ने मुझे ये मेजरमेंट दिया है वो डाट पॉइंट का मेजरमेंट नहीं दिया था, तो मैं अपने हिसाब से लगा रहा हूँ। आपका कम ज़्यादा होगा तो कम ज़्यादा कर लेना। इस तरह से दोनों निशानों को हम बराबर कर लेंगे, यानी खींच के थोड़ा बड़ा कर लेंगे ताकि क्लीन दिखाई दे। नीचे वाले हमारे निशान को यूज़ करना है, इसके लिए हम उस तरह से लंबा कर लिए हैं। अब शोल्डर 15 इंच है तो देखिए साढ़े सात पे निशान लगाना है, एक इंच इधर डाउन करना है शोल्डर को, और यहाँ पे पौने तीन, तीन जितना भी है आप लगाना है लगा लो, कोई इस पर प्रॉब्लम नहीं होता है। और इस तरह से शेप दे देना है, यानी कि शोल्डर का स्लोपिंग दे देना है इस तरह से। अब यहाँ पे नापेंगे आर्मोल, तो सेवन इंच पे निशान लगाना है, सेवन इंच ही उतारना है, वहीं पे अपर चेस्ट नापना है। तो देखिए अपर चेस्ट जितना भी है वहीं पे हम नाप लेंगे। तो बिल्कुल जितना है उसको फोर से डिवाइड करेंगे, थर्टी फोर है तो उसको फोर से डिवाइड करके आधा इंच बढ़ा लेंगे, और भी हमने जो एक्स्ट्रा लगाया इस तरीके से कर लेना है। अभी देखिए जितना हमारा शोल्डर था उससे आधा इंच माइनस करके ये क्रॉस फ्रंट पे निशान लगाना है। तो इस तरीके से नापने के लिए लगाना है, बाकी यूज़ नहीं करना है हमको, क्योंकि कटिंग मैं डीप नेक में करने वाला हूँ, क्योंकि डीप नेक का मेजरमेंट मिला हुआ है, तो उस हिसाब से मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह से हो गया। अगर आर्मोल बड़ा आता है तो आपको ऊपर कर लेना है, अगर छोटा आता है तो नीचे कर लेना है। अब यहाँ पे डेढ़ इंच में शोल्डर को माइनस कर रहा हूँ, इस तरह से आपको डेढ़ इंच माइनस करना है, क्योंकि आगे का नेक जो है सेवन इंच है और बैक का जो है टेन हाफ पे है। तो इस तरीके से डेढ़ इंच करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना है, नहीं तो बहुत प्रॉब्लम होगा, यानी खींचेगा आपका शोल्डर, ठीक है। अब इस तरह से नीचे बराबर कर लिया मैं, जितना ऊपर का था उतने नीचे करके चार इंच के करीब मैंने निशान लगा लिया। आप नीचे ऊपर कर सकते हो, लेकिन डिज़ाइन मैं दूसरा कन्वर्ट करने वाला हूँ, लेकिन मैं लगा के दिखाता हूँ कैसे करना है। अब फुल बस्ट को क्या करेंगे कि टेन से डिवाइड करेंगे, जो बनता है उतने पे लगाओ, एक सूत दो सूत कम पे ही लगाओ। और इस तरह से नीचे जो है पौना इंच माइनस करके लगा लेना है और क्वार्टर इंच नीचे की तरफ एक मार्जिन करके इस तरह से आपको शेप दे देना है। तो जिस तरह मैं कर रहा हूँ उस पर हाथ पे ध्यान दो आप, जो मैं बोल रहा हूँ वो भी मैं क्योंकि फास्ट बना रहा हूँ, क्योंकि ज़रा जल्दी में हूँ मैं, इसलिए जल्दी जल्दी बना रहा हूँ वीडियो, ठीक है। तो इस तरह से देखिए पौना इंच का डाट मैंने लगाया है। अब प्रिंसेस कट का शेप मैंने जैसा दिया वैसे ही देना है। अब यहाँ पे दोनों सीम को बराबर कर लेना है, जिस तरह मैंने किया इस तरह कर लोगे तो बराबर आएगा। और यहाँ से नाप के देखेंगे आर्मोल अगर यहाँ बड़ा आता है तो हम शॉर्ट कर लेंगे। तो ये देखिए सोलह इंच आ रहा है, आठ इंच ही आया है, लेकिन मुझे लगता है सोलह इंच ही ठीक है, उन्होंने साढ़े चौदह दिया है। अगर आपका साढ़े चौदह ही है तो यहाँ पे कम कर लेना, ठीक है। और नहीं तो सोलह इंच बराबर है तो वहीं पे डन कर देना, जो हमने नापा था वहीं कर लेना। तो इस तरह मैं छोटा करके आपको दिखा दे रहा हूँ, इस तरह से आप कर लेना।
उसके बाद इस तरह से शेप को बराबर कर लेंगे, आर्मोल के शेप को। बाद में हम सही करेंगे, जब डाट वगैरह जब हम क्लोज करेंगे बाद में तो इसको सेट कर लेंगे बाद में। अभी तो मैं फ़िलहाल ऐसे ही मैं लगा दिया आपको देखने के लिए। और देखिए इधर का भी मैंने शेप लगा दिया जो प्रिंसेस का पार्ट है। अब वेस्ट का डाट हम लगाएंगे, साढ़े तीन इंच का लगाएंगे तो, और ऊपर का नीचे का मिला के बराबर हो जाएगा, परफेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से लगा के ट्राई करके आप देख लेना। अगर फिर भी आपको टाइट लगता है कि अगर बस्ट में टाइट होने का खतरा है तो यहाँ और डाट बढ़ा देना, लेकिन मैं अपने हिसाब से लगा रहा हूँ, अपने अपने हिसाब से लगाओ। अगर फ्यूजिंग करके बनाते हो तो डाट बढ़ा लेना, अगर नॉर्मल कपड़े पे कटिंग करके बना रहे हो, एकदम जंपिंग वाला जो भी लूज़ कपड़ा है, तो आप उस पर इतने पे ही रखना तो बराबर हो जाएगा। इस तरीके से क्या करना है कि अभी सीम को मैंने बराबर कर लिया दोनों तरफ का, और इस तरह से घुमा के नापा हूँ मैं, तो जितना वेस्ट है उसके हिसाब से आपको फोर से डिवाइड करके निशान लगाना है, यानी ट्वेंटी सेवन है। यहाँ ये भी मुझे कम लग रहा है कि ट्वेंटी सेवन कम लग रहा है, तो पता नहीं हो भी सकता है, लेकिन मैं यहाँ पे लगा लिया ट्वेंटी सेवन के हिसाब से। और यहाँ डेढ़ इंच मैंने माइनस कर दिया, यानी ऊपर ले लिया। तो इस तरह से ऊपर ले लेंगे तो अच्छी तरह से बैक का लेंथ बराबर निकलेगा, इसी के हिसाब से मैं निकालता हूँ। तो एकदम से अच्छी तरह से यहाँ निकाल के शेप दे देना है प्रिंसेस कट का। तो देखिए मैं प्रिंसेस कट में पहले कटिंग किया इसको, और उसके बाद मैं आपको कन्वर्ट करके दिखाऊंगा वो डिज़ाइन जो देख रहे हो उसमें। तो आसान तरीका मैं बता रहा हूँ कि इस तरह से करोगे तो कर पाओगे, अगर उस तरह से अपने तरीके से सोचोगे तो बैठेगा ही नहीं। बिठा के आप ट्राई करके देख लेना, ठीक है। अभी शोल्डर सिम जितना भी रखना है उतना यहाँ रख लो, और नेक का डीप मैंने सेवन इंच पे लगाया है। और इस तरह से शेप दे रहा हूँ जैसा आपको इमेज में दिख रहा है, सेम टू सेम इस तरह से कर लेना है। तो देखिए मैंने बराबर लगा लिया है, आपको अगर ये ठीक नहीं लगता है तो चेंज कर सकते हो। तो इस तरीके से लगा लेना है। अब हम डिज़ाइन को कन्वर्ट करेंगे किस तरह करना है, ठीक है। तो अब देखिए मैं यहाँ पे बेल्ट की चौड़ाई ले रहा हूँ, जो साइड में डेढ़ इंच रख रहा हूँ, और यहाँ पे मैं अपने हिसाब से लगा लूँगा, यहाँ पे कोई नाप नहीं रखना है, अपने हिसाब से शेप दे देना, जहाँ देना है दे दो। यहाँ नापेंगे हम, क्योंकि यहाँ पे तीन इंच पे लगाएंगे या पौने तीन पे, तो ये बराबर दिखाई देगा। तो इस तरीके से आपको लगा लेना है, ज़्यादा नीचे नहीं जाना है, क्योंकि ज़्यादा नीचे जाओगे बस्ट पे तो नीचे जो है जो डिज़ाइन है जो कट दिख रहा है बेल्ट का बराबर दिखाई नहीं देगा। तो इस तरीके से आपको सही जगह पे लगा लेना है। और दोनों सिम को मैंने बराबर कर लिया और इस तरीके से मैंने शेप दे दिया, और यहाँ भी मैं इस तरह का शेप दे दूँगा। तो ये नीचे का बेल्ट हमारा हो गया। तो इस तरीके से बाद में हम कट करके और बाद में चिपका के ज्वाइंट करके आपको दिखाएंगे। तो इस तरीके से ये नीचे का बेल्ट वाला हो गया, यानी princess cut belt blouse ये हो गया। अभी ये दो डिज़ाइन हो गया, एक प्रिंसेस कट और एक प्रिंसेस कट यानी बेल्ट blouse, ठीक है। तो इस तरीके से ये दो हो गया। अब तीसरा डिज़ाइन देखिए मैं लगाने जा रहा हूँ, तो आपको यहाँ लगाना है तो यहाँ लगाओ, नीचे ऊपर आप कर सकते हो, आपकी मर्जी है, जैसे भी करना है ये शेप दे सकते हो। तो देखिए नीचे वो पतला सा दिख रहा है, तो इस तरीके से मैं लगा ले रहा हूँ, ठीक है। तो ये देखिए मैंने लगाया, अगर इसमें कुछ भी गलत लगता है आप नीचे ऊपर कर सकते हो। तो मैं इसको अभी चेंज करके भी दिखा देता हूँ। तो इस तरीके से आप चेंज करके कर सकते हो। ये अगर ज़्यादा ऊपर दिख रहा है तो आप और नीचे कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको समझना है कि मुझे कहाँ से लगाना है।
आप समझो इसको, आप अपने हिसाब से कर सकते हो। तो ये मैंने आइडिया दिया है किस तरह से आपको कर सकते हो। अब आपकी मर्जी है, जहाँ से लगाना वहाँ से लगाओ, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने ऊपर का कट कर दिया, नीचे का ही फाइनल पे छोड़ दिया। अब इस तरह से हमारा ये डिज़ाइन हो गया। अब हम कटोरी का शेप देंगे, जो आप देख रहे हो, जो पाइपिंग लगा हुआ है साइड में, यानी कि कटोरी है, उसका हम निशान लगाएंगे। तो देखिए मैं यहाँ से लगा रहा हूँ, इस तरीके से लगा लेना है। सही जगह देख के चुन के आप अपने हिसाब से लगा सकते हो। तो आपकी मर्जी है, जैसे देना है दे सकते हो। अब अगर मैं गलत लगा रहा हूँ तो आप सही कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। मैं ये नहीं बोलूँगा कि मैं जो लगा रहा हूँ वही परफेक्ट है, आप लगाओगे वो परफेक्ट नहीं है। आपको अगर मेरा अगर ये परफेक्ट लगे तो इसी को कॉपी कर लेना, अगर परफेक्ट नहीं लगता है तो आप इधर उधर कर सकते हो। इस कट से कुछ फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। ये बस्ट के बाजू से निकलेगा तो इस तरह से आपको देख लेना है कि कहाँ पे हमको लगाना है। तो बिल्कुल बस्ट के बाजू से, यानी कि उसके साइड से निकलेगा, एकदम बाहर नहीं जाएगा, नहीं तो दिखाई नहीं देगा डिजाइन आपको। तो इस तरीके से मैंने लगाया और चौक को चेंज करके लगा के आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि वो बराबर एक ही जैसा सब दिख रहा है। तो ये डिज़ाइन का कट मैं यहाँ पे देने वाला हूँ, इसलिए मैं चेंज कर रहा हूँ। तो आप भी इस तरह से करके और देख लो किस तरह मैं लगा रहा हूँ। इस तरह से शेप को दे देना है। शेप को चेंज कर सकते हो, इधर उधर जो भी करना है आपके हाथ में होता है। ऐसा कुछ नहीं होता है कि जो मैंने कर दिया वही कर दिया, उसका कोई इलाज नहीं है, कुछ भी कर सकते हो आप अपने हिसाब से इस डिज़ाइन को चेंज भी कर सकते हो। तो ये कटोरी का नया blouse का डिज़ाइन मुझे किसी ने भेजा है, तो उनके लिए मैं कर रहा हूँ, उन्हीं के मेजरमेंट पे मैं कर रहा हूँ। तो वो देख लीजिए किस तरह मैं लगा रहा हूँ। ये कटोरी का पार्ट है, ये जो आपको डिज़ाइन दिख नहीं रहा है, यहाँ पे एक कट है, वो आप देख लेना जूम करके। तो उसका निशान मैंने लगा दिया है। तो इस तरह से निशान मेरा कंप्लीट हो गया। अब इसको हम कटिंग करेंगे, किस तरह कटिंग करेंगे आप देखते जाओ। बिल्कुल आसान तरीका है। पहले हम बाहर बाहर से कटिंग करेंगे, उसके बाद हम बैक कटिंग करके फिर पूरा कंप्लीट कटिंग करके आपको दिखाएंगे। तो इस तरह से मार्किंग पे ही कटिंग करना है। बाद में जब कपड़े पे आप जाओगे तो आपको बढ़ा के कटिंग करना है। मैं एक दो वीडियो में कभी-कभी दिखा देता हूँ, तो उस तरीके से आपको करना है। इसमें मार्जिन कहीं नहीं होता है, कहीं भी नहीं होता है, कहीं भी नहीं होता है। ये मत समझना कि चलो कहीं ना कहीं होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो देखिए बार बार का कटिंग हो गया। अब मैं बैक का कटिंग करके आपको दिखाता हूँ। तो इस तरह बराबर पे ही रखना है जैसे मैंने रखा है। अब हम शोल्डर का मार्किंग कर लेंगे और आर्मोल का भी मार्किंग कर लेंगे यहीं पे इस तरह बराबर रख के। उसके बाद जो है हम लेंथ का निकालेंगे और जिस तरह करते हैं उसी तरह करेंगे। ये डीप ज़्यादा नहीं है हमारा, दस इंच है, साढ़े दस इंच है, तो हमको बराबर पे रखना है, इसमें कुछ माइनस नहीं करना है। इसमें माइनस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप जो है बराबर पे ही लगा लो। अपर चेस्ट जहाँ था वहीं पे मैंने निशान लगाया है, जो आधा इंच बढ़ाया था वहाँ नहीं लगाया है। तो इस तरीके से आपको करना है और इस तरह से साइड को बराबर करके नीचे भी निशान लगा लेना है, यानी हमारा ये लेंथ हो गया बैक का लेंथ। इस तरीके से आपको नाप के कर लेना है। अब यहाँ नापेंगे अपर चेस्ट कितना है, तो थर्टी फोर है, तो साढ़े आठ इंच पे ही रखना है, ज़्यादा यहाँ पे ज़्यादा नहीं रखना है, लूजिंग नहीं देना है बिल्कुल ही। आप यहाँ पे हल्का सा एक दो पॉइंट कम कर लोगे चलेगा, लेकिन लूजिंग यहाँ पे नहीं देना। जो भी आपको अगर लूजिंग के साथ पहनना है तो फ्रंट में ही देना है। और वेस्ट का मैंने नापा और उसके बाद में एक इंच का बढ़ा के निशान लगाया, डाट के लिए, यानी वेस्ट को जो भी था फोर से डिवाइड किया और बढ़ा के निशान मैंने लगा लिया और नीचे भी एक बढ़ा के निशान मैंने लगा लिया, क्योंकि डाट को क्लोज करके जब कटिंग करेंगे तो वहाँ पे जो बाहर की तरफ निकलता है बराबर हो जाएगा। तो देखिए आर्मोल का शेप मैंने इस तरह से लगा लिया बैक का, इस तरह से बराबर हो जाएगा। अब डीप नेक का निशान लगाएंगे तो साढ़े दस हमारा है तो साढ़े दस पे निशान लगाएंगे। तो इस तरीके से क्रॉस नापता हूँ मैं, जैसा मैंने नापा है इसी तरह से नापा जाता है। तो इस तरह से मैं शेप लगा रहा हूँ, जो भी है नेक के बैक के नेक का निशान लगा रहा हूँ। तो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो नेक, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर पॉइंट बराबर दिखता है यानी बाहर दिखता है आपको शोल्डर के पास, तो वहाँ पे थोड़ा सा यानी कि नेक के पास, तो आप थोड़ा सा वहाँ पे कट करके सीधा कर सकते हो। और इस तरह से मार्किंग पे ही कटिंग कर लेना है। और बाद में हम डाट को क्लोज करके आपको कटिंग करके दिखाएंगे कि डाट किस तरह कटिंग होता है। तो बिल्कुल आसान तरीका है, इस तरीके से कटिंग कर लोगे परफेक्ट बैठता है, परफेक्ट एकदम परफेक्ट बैठता है। आप करके ट्राई करके देख लो, हो सकता है कि आप लोग का किसी किसी का नहीं बैठा होगा, आपने कुछ मिस्टेक किया होगा, या हो सकता है मैं नहीं किया होगा, मुझे पता नहीं है। तो इस तरीके से आपको कर लेना है। अभी मैंने डाट को कटिंग कर लिया इस तरह से और क्लोज करके अब यहाँ पे कटिंग कर लेंगे। बराबर पहले मार्किंग करेंगे, स्ट्रेट एकदम कर लेना है यहाँ पे। इस तरह से कर लेने से क्या होता है, बैक स्ट्रेट आता है। तो इस तरीके से कर लेना है, ज़रूर कर लेना है आपको, ठीक है। तो ये देखिए मैंने कर लिया ऐसा, अब ये बराबर हो गया। अब क्या करना है कि इसको हमारा हो गया, अब हम फ्रंट को कटिंग कर लेंगे। तो देखिए बैक मैंने कैसे कटिंग किया है, एकदम परफेक्ट है ये। तो इस तरीके से करके अब, अब हम फ्रंट को कंप्लीट करेंगे। तो फ्रंट में आपको ध्यान देखना है कौन सा पार्ट किधर से काट के किधर ज्वाइन करना है, वो अच्छी तरह से देख लो। पहले डाट कटिंग करके हम निकाल के फेंक देंगे उसको, ये हमारा एक्स्ट्रा है और यहाँ भी एक्स्ट्रा है डाट का पार्ट ऊपर का। तो इस तरीके से पहले यहाँ पे क्लोज करके हमको क्या करना है, आर्मोल को सेट करना है पहले। तो आर्मोल को सेट कर लेंगे और डाट को निकाल देंगे काट के, जो भी हमारा अंदर है, जो, जो भी मार्जिन है उसको हम निकाल देंगे। लेकिन पहले आपको आर्मोल को इस तरह सेट कर लेना है। तो देखिए प्रिंसेस कट हो गया। अब यहाँ पे कटिंग करके डाट को हटा देंगे। तो ये हमारा कटिंग हो गया, प्रिंसेस कट ये हमारा परफेक्ट हो गया। प्रिंसेस कट कटिंग करना है तो इस तरह से करके ख़त्म कर लो। अगर बेल्ट वाला करना है तो यहाँ पे पहले बेल्ट कटिंग करो और princess cut belt blouse बना लो। तो देखिए एक ही blouse में कितने ऑप्शन आपको बता रहा हूँ। आपको अगर ये आपके मेजरमेंट का है तो दो तीन पैटर्न इसमें आप बना सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से क्लोज करके चिपका लेना है। तो चिपकाने के बाद हम क्या करेंगे कि उसको कटिंग कर लेंगे आगे का हिस्सा। तो मैं बिना एडिटिंग का बना रहा हूँ क्योंकि फास्ट बना रहा हूँ वीडियो, आप लोग को समझ में आना चाहिए। मुझे नहीं लगता है कि आप लोग को समझ में नहीं आता होगा, ऐसा बिल्कुल मैं समझ रहा हूँ कि आप लोग मेरा वीडियो रेगुलर देखते हो तो आप लोग को समझ में आता होगा। स्लो बनाने का थोड़ा टाइम नहीं है मेरे पास, रोज़ डेली डालता हूँ मैं, तो इसके लिए मुझे टाइम नहीं होता है कभी कभी, तो मैं जल्दी जल्दी में कर रहा हूँ। तो ठीक है, तो इस तरह से हमारा ये कट हो गया। अब हम इसका डिज़ाइन कटिंग करेंगे। तो देखिए जो पाइपिंग लगा हुआ है, डिज़ाइन दिख रहा है, उसकी हम कटिंग कर रहे हैं। तो देखिए इस तरह से पहले कटिंग कर लेना है यहाँ पे।
ये बराबर हो गया, कट गया, ये हम बाहर रख देंगे यहाँ पे। ये फोल्डिंग पार्ट होता है, ये यहाँ सेंटर वाला, जो ओपनिंग नहीं देना है तो। तो सेम टू सेम जैसा इमेज देख रहा है वैसे निकलेगा। अब यहाँ पे क्या करना है कि डाट को क्लोज कर देना है, यानी कि हमारे प्रिंसेस कट के डाट को क्लोज कर देना है। अब क्लोज करने के बाद में हम इसको कटिंग कर देंगे। तो ये katori blouse देखिए नया डिज़ाइन का है, तो मैं सोचा लाओ आप लोग को दिखा दूं किस तरह से। तो किसी भाई ने भेजा है मुझे, तो उन्होंने बोला कि ज़रा इसका देखना है, तो दिखा रहा हूँ मैं उनको। तो आप लोग भी देखिए, आप लोग के लिए भी नया डिज़ाइन है, सब लोग इस तरह से करके पहनो। इस तरह से क्लोज करके आप सिंगल कटोरी भी कर सकते हो। डबल करना है तो इस तरीके से यहाँ पे कटिंग कर लो। यहाँ पे अगर डाट थोड़ा निकालना चाहते हो तो निकाल सकते हो हल्का सा, नहीं निकालोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन निकाल लोगे तो बेहतर और टाइट होगा और उभार आएगा। और वो भी जो सेंटर का बेल्ट का पार्ट है, यानी जो भी सेंटर का पार्ट मैंने अभी कटिंग करके रखा, उसको क्या करेंगे कि उसमें भी थोड़ा कटिंग कर देंगे। तो देखिए अभी इसको हमको दूसरा पार्ट कटिंग करना पड़ेगा। तो मैंने चिपकाया है तो देखो साइड साइड में यानी ऊपर नीचे ज़रा ज़रा गैप दिख रहा है। तो गैप को हम किस तरह ख़त्म करेंगे कि मार्किंग इस तरह बराबर पे पहले कर लेंगे और एक तरफ से एक एक जो भी है जो गैप दिख रहा है उसको ख़त्म करेंगे और दूसरे को दूसरे तरफ से कर लेंगे, तो ये बराबर हो जाएगा। लेकिन वो जो गैपिंग दिख रहा है उसको हम ख़त्म कर देंगे, ठीक है। तो देखिए मैं यहाँ पे नीचे का ख़त्म कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं ये साइड में आके ऊपर का ख़त्म कर दूँगा, यानी जो भी ये गैपिंग दिख रहा है उसको एक्स्ट्रा को मैं ख़त्म कर रहा हूँ। तो इस तरीके से ख़त्म कर लेंगे, परफेक्ट आ जाएगा ये। तो जिस तरह का है उसी तरह का बराबर बैठ जाएगा। तो इस तरीके से कर लेना है मार्किंग पे कटिंग, और उसके बाद मैं रख के आपको दिखा देता हूँ कैसा दिखता है। तो ये मेरा कटिंग katori वाले blouse का कंप्लीट होता है। अब हम क्या करेंगे, आस्तीन की कटिंग करके आपको दिखाएंगे कि आस्तीन की कटिंग कैसे होती है। तो इसका भी करेंगे और दो तीन साइज़ का और दिखा दूंगा एक ही में किस तरह से होता है, आप देख लेना। तो इस तरह से मैं पहले रख के दिखा देता हूँ आपको कि ये किस तरह से आपको ज्वाइंट करना है, आपको समझ में आना चाहिए, इसीलिए मैं रख के दिखाता हूँ। कभी भी इस तरह का रखता हूँ तो ये इमेज, ये जो भी मैं रख के दिख रहा हूँ यानी दिखा रहा हूँ आपको, तो आप कटिंग करके इस तरह से रख के और अच्छी तरह से चेक करके और इस तरह से ज्वाइंट करोगे बराबर हो जाएगा। तो ज्वाइंट इस तरह से करना है तो समझ के इस तरह से करना है, जो पार्ट जहाँ का है मैं रख रहा हूँ इस तरह से आपको रख लोगे तो आपको बराबर समझ, इसका स्क्रीनशॉट ले लो और कटिंग करके आप जो है जो पार्ट जहाँ का दिखता है वैसे आपको ज्वाइंट कर लेना है। तो एकदम ऑटोमेटिक ये अच्छी तरह से बैठ जाता है, कोई दिक्कत नहीं होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो हमने इस तरह रखा, बैक भी कटिंग कर किया था मैंने, वो भी रख के दिखा देता हूँ। तो इस तरीके से रखेंगे, नीचे का बेल्ट आएगा, क्लोज करेंगे, बराबर हो जाएगा। अब आस्तीन की कटिंग करके मैं दिखाता हूँ, मैंने फोल्ड कर लिया है। अब जो भी मेजरमेंट है नाइन, नाइन इंच का, तो हम पहले नाइन इंच नापेंगे। तो नाइन इंच का ही लेना है मुझे पहले, उसके बाद मैं दूसरा तीसरा भी दिखा देता हूँ, क्योंकि किसी ने मुझे बोला था चार पाँच इंच का भी स्लीव आप दिखा दीजिए, तो मैं दिखा देता हूँ। अब जितना भी आर्मोल है उससे बढ़ा लेंगे आधा इंच यानी टोटल में। तो इस तरह से देखिए साढ़े चौदह है तो मैं पंद्रह के हिसाब से साढ़े सात पे निशान लगा के इस तरह टर्न कर दिया। अभी बाइसेप का मेजरमेंट उन्होंने भाई ने दिया है, मैं देखा नहीं था, इसी मोबाइल से रिकॉर्ड कर रहा था तो मैं ध्यान नहीं दिया हूँ, तो पता नहीं कितना है, लेकिन अगर कम ज़्यादा होगा तो आप कर लेना। और उस तरह से बॉटम का निशान लगा के और इस तरह से मैंने लगा दिया है। तो इस तरीके से शेप दे के आपको ये बंद कर लेना है इनसाइड को।
तो इस तरीके से हो जाता है, ठीक है। तो ये बराबर मेरा स्लीव हो गया, यानी कि जो भी मेजरमेंट नाइन इंच का है उसका। तो देखिए आर्मोल ये परफेक्ट आया, बाइसेप देखिए कितना आया है, यानी कि बारह इंच के करीब आया है। तो अगर बारह इंच आपका है तो बराबर है, अगर कम होगा तो बढ़ा लेना है यहाँ पे, ठीक है। बॉटम इतना है तो ठीक है, अगर कम होगा तो कम कर लेना, मुझे तो लगता है इस हिसाब से कम होना चाहिए। पाँच इंच की स्लीव करना है तो इस तरह से सीधा निशान लगा देना है। हल्का सा एक दो सूत झुका दोगे इन साइड की तरफ, यानी कि साइड की तरफ, तो चलेगा, नहीं झुकाते हो तो भी ये चल जाएगा। चार इंच का लगाना है तो यहाँ पे इस तरह का शेप देना है, ठीक है। तो देखिए किस तरह से मैंने लगाया, इस तरह का देना है। तो इस तरीके से ये बराबर हो जाता है। अब मैं कटिंग करके दिखा देता हूँ दो तीन स्लीव्स का। तो पहले मैं फुल जो है, जो भी आपने मेजरमेंट दिया है नाइन इंच वाला, उसका कटिंग करके मैं दिखा दे रहा हूँ। उसके बाद मैं फोर इंच वाला, फाइव इंच वाला दोनों दिखा दूँगा। अब क्या करना है, यहाँ पे शेप निकालना है। जो भी फ्रंट में शेप होता है, जो ताल बोलते हैं, पता नहीं कोई अलग अलग कुछ भी बोलता होगा, मालूम नहीं है। तो इस तरीके से शेप लगा कर कटिंग करना है, डायरेक्ट करना है तो भी कर सकते हो। तो बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही ईजी तरीका है। तो इस तरीके से करके अब मैं निशान लगा के आपको दिखा देता हूँ कि शेप कैसा दिखाई देता है, ठीक है। तो शेप दिखाना ज़रूरी है आपको, क्योंकि चौक मार के दिखाऊंगा तभी दिखाई देगा, नहीं तो क्या है कि जब फोल्ड करने के बाद में वो दिखता ही नहीं है कि कैसा है ये शेप। तो इसलिए मैं लगा रहा हूँ, बाकी कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से लगा के आप कटिंग कर लो। अगर ये मेरा कटिंग कटिंग करने का तरीका, ये आइडिया पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, दोस्तों में शेयर जरूर करो। अब देखिए मैं फाइव इंच वाले को कटिंग कर रहा हूँ, तो इस तरीके से आपको कटिंग कर लेना है। और ये हो गया, ये फाइव इंच का हो गया। यहाँ पे अगर बॉटम कम है तो आप कम कर लेना, ठीक है। तो ये बराबर हो जाएगा। अब ये फाइव इंच हो गया, अब फोर इंच वाले को कटिंग करके दिखा रहा हूँ। ये थोड़ा शेप में कटेगा, आपको शेप में कटिंग करना है। तो इस तरीके से करोगे तो एकदम बराबर आता है। तो कभी भी ये सीधा नहीं कटता है फोर इंच वाला। ये फोर इंच वाला सीधा कटिंग करोगे बैठेगा ही नहीं, ठीक है। अब थ्री इंच वाला भी करके दिखा देता हूँ। अगर एक थ्री इंच का भी चाहिए तो आप कर सकते हो, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये सारे आस्तीन इसी में मैं दिखा दिया। तो इस तरीके से आप कटिंग करके आप बना सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से शेप देके कटिंग कर लेना है। तो ये हमारा हो गया। अभी देखिए मैंने कटिंग किया, कैसा दिख रहा है। चलिए वीडियो एंड करते हैं। अल्लाह हाफिज़।